ओम साइराम मेरे प्यारे बच्चे सीखते जाओ ज्यान बटोरते जाओ और सब के साथ बाटते भी जाओ तुम्हारी प्रतिभा और शमता वो विशेश आशिरवाद है जो तुम्हें मिले हैं गुजरी बातों को भुला के देखो अपने जीवन की कहानी की नई शुरुवात करो इस बार तुम्हारी कहानी आनंद और उमंग से भरी होगी हर भूल को भुला के देखो जो सीखा है उस पे अमल करके देखो तुम्हारा घर वो शक्ती का केंद्र है जो तुम्हें सुरक्षा के साथ साथ तुम्हारा बालन पोशन भी करता है तुम्हें शान्ती और सम्रिद्धी देता है अपने घर में लगी हर एक इत को हर एक दिवार को अपना शुक्रिया दो अपना प्यार दो तुम्हारा घर तुम्हारे लिए हमेशा मंगल कारी होगा तुम्हारा घर मेरा घर भी है तुम्हें अधिकार है अपना जीवन आनन्द और सम्रिद्धी के साथ जीने का तुम योग्य हो इसके जीवन के किसी भी सवाल के सामने अपने आत्म विश्वास को कभी गिरने मत दो हिम्मत रखना जीत तुम्हारी होगी अगर तुम्हें ये लगे कि कोई कोशिश भी नहीं करता तुम्हें या तुम्हारे इरादों को जानने की इस बात से मायूस ना होना तुम्हारा सबसे जुदा होना ही तुम्हारी विशेशता है जब कोई तुम्हें ना समझे तो वो समय होता है अपनी विशेशता को समझने और पहचानने का इसलिए कभी कभी कुछ देर अगर अकेले भी चलना पड़े तो परेशान ना होना पूरी तरह समर्पन करके देखो मैं तुम्हारा मार्गदर्शन करूंगा मुझे पता है तुम्हें मेरा जवाब चाहिए एक रास्ता चाहिए परन्तु जहां समर्पन होता है वहां सवाल नहीं होते आश्वस्त रहो तुम्हें सहयोग मार्गदर्शन मेरा साथ भी जरूर मिलेगा तैयार हो जाओ एक संपूर्ण जीवन जीने के लिए समय आने पर हर जवाब तुम्हारे सामने होगा तुम्हारे लिए सब शुब है सब शुब ही होगा अपने साई के लिए एक बार फिर मुस्कुरा दो तुम्हारी हर एक मुस्कान मुझे बेहद पसंद है जैसाईराण